हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? मैं anujkumar सिंह आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं Shiksha Dham में। income tax का एग्ज़ाम है, काफ़ी सारे बच्चों का कमेंट है कि सर, एक मैंने अभी वीडियो डाला था एफएम से रिलेटेड, फाइनेंशियल मैनेजमेंट से रिलेटेड, तो उस वीडियो के अंदर मैंने पढ़ा कि income tax बच्चों का भी डाउट आया हुआ है। सर क्या डाउट है income tax के बच्चों का कि सर हमें तो आपने बीच में छोड़ दिया, आप वीडियो जल्दी से अपलोड नहीं कर रहे, हमें जैसे तैसे करके दूसरे चैनल पे जाना पड़ रहा है, क्योंकि अभी इन एफएम का एग्ज़ाम था, उसमें मैं थोड़ा सा बिजी था। तो मैं उन सभी बच्चों को कहना चाहूँगा कि आपको कहीं और अरेंज करने की ज़रूरत नहीं है। मैंने पूरी वीडियो, एग्ज़ाम आपका 26 को है, आज तारीख आपका 20 है, मैंने जो भी वीडियो अपलोड करते हैं मैंने बोला कोई एडिटिंग मत करो, सारी वीडियो फटाफट से अपलोड करो, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है अपलोडिंग करने में। तो देखो मेरा जो एक विज़न है कि भाई हर बच्चे का जो है एग्ज़ाम अच्छा जाए और अच्छे से ग्रेजुएशन कर ले, क्योंकि ग्रेजुएशन को हम अपनी लाइफ में ना बहुत लाइट लेते हैं। अगर वही गवर्नमेंट जॉब की तैयारी हो सीरियस करते हैं, सीए की तैयारी बहुत सीरियस करते हैं, ट्वेल्थ की पढ़ाई सीरियस करते हैं। इवन तो जब मैं भी था ना बीकॉम में तो इतना लाइट लेके चलते हैं, यार चल हो जाएगा, लास्ट दिनों में पढ़ते हैं। लेकिन लास्ट दिनों में उनके साथ क्या होता है, जो एग्ज़ाम देते हैं वही जानते हैं। तो आप सभी बच्चों को कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आज का वीडियो सिर्फ इसलिए है कि मैं इस सभी जितने भी वीडियो हैं विदाउट एडिटिंग, बस थोड़ा मैनेज करना होगा, नंबर ऑफ वीडियोस ज़्यादा होंगे क्योंकि स्टार वाला कॉन्सेप्ट मैंने सिर्फ एप्लीकेशन पे दे रखा है, वो आपको देखिए मैनेज करना पड़ेगा। मैं पूरे पूरे लेक्चर्स अपलोड करा रहा हूँ, बस देखने में थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। बाकी फिर भी किसी बच्चे को लगता है कि सर भैया स्टार वाली वीडियो, तो मैंने आपको पहले भी कहा है सर एप्लीकेशन पे है, हमने स्टार लगा रखा है वीडियो में, जहाँ पे 40 वीडियो होती है वहाँ पे उसको हम 10 वीडियो के अंदर कन्वर्ट कर देते हैं। कुछ बातें ऐसी होती है जो उसमें से ट्रिम करके हम निकाल के फिर वो वाली डालते हैं उसके अंदर, एप्लीकेशन के अंदर, और स्टार लगा दिया तो बच्चों को दिक्कत ही नहीं है। तो बड़ी सीधी सी बात है कि मेरे एप्लीकेशन पेड बच्चा हो चाहे यूट्यूब पे बच्चा हो, फ़र्क कुछ नहीं होता। बस ये होता है कि वहाँ पे थोड़े से फीचर्स ज़्यादा होते हैं, क्लास में कोई फ़र्क नहीं है। कोई इस बोलने के बाद, मेरे अनाउंसमेंट के बाद, मैंने पहले ही अनाउंसमेंट कर रखा है कि सर आपको कोर्स जो है ना, शायद मैंने 449 कितने का बोला पता भी नहीं है, मुझे याद भी नहीं है, लेकिन मैंने बात किया है एक नए सर्वर पे काम चल रहा है, उस सर्वर की थोड़ी सी कॉस्टिंग हमारी कम आने वाली है, जो बात चल रहा है, एप्लीकेशन भी बहुत जल्दी वो हम इंट्रोड्यूस कर देंगे। तो मैं आप लोगों के लिए ये कर सकता हूँ कि फोर हंड्रेड रुपीज़ का, जिसको लेना है, ऐसा नहीं कि आप लीजिए कोर्स, जिसको लेना है फोर हंड्रेड का वहाँ पर डिस्काउंट कूपन बोलिएगा और मेरा नाम बोलिएगा, सर से बात हुई थी, वीडियो में बताया था, तो आप ले सकते हैं। सिस्टमेटिक पढ़ना है तो, अदरवाइज सर आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। मेरा पहला, अगर मैं बोलूँ, मेरा धर्म की बात करूँ तो मेरा फर्स्ट प्रायोरिटी और फर्स्ट धर्म मेरा यही है कि हर एक बच्चा पास हो जाए। और पास होने का मतलब नहीं यार कुछ करके भी नहीं आए थे तब भी पास हो गए, मतलब कि आप डिजर्व करते हो उस चीज़ को, डिजर्व कर रहे हो तो पास हो जाओ। सिंपल सी बात है कि भैया मैंने लिखा और तब हम पास हुए, मैं ये चाहता हूँ। सिंपल सी बात है, मैं ट्वेल्थ क्लास को भी पढ़ाता हूँ, ट्वेल्थ क्लास के अंदर भी मैंने टेस्ट दिए थे और आप लोगों के लिए एक मैराथन भी लेके आ रहा हूँ मैं बहुत जल्दी, जिसके अंदर तीन से चार घंटे के अंदर पूरा सिलेबस खत्म हो जाएगा रिवीजन के लिए। ट्वेल्थ क्लास के बच्चों का जब मैं टेस्ट लेता हूँ तो एक दिन में लगातार नौ घंटे टेस्ट देते हैं वो, नौ घंटे, यानी तीन सेट पेपर एग्जाम से पहले मैं सॉल्व करवाता हूँ। जब तक उनके हाथ लिखना बंद ना कर दे मैं तब तक काम करवाता रहता हूँ। क्या? क्योंकि उसे प्रिपेयर किया जा रहा है आगे के लिए कि भैया बोर्ड के अंदर इस तरीके से होगा। सेम आपके लिए, मैं आपके सामने फिजिकली तो अवेलेबल नहीं हूँ, लेकिन वीडियो के ही फॉर्मेट में मैं आपके लिए कुछ जो बन पड़ता है वो मैं करने की कोशिश कर रहा हूँ और शायद आपको हेल्प मिलती हो इस वीडियो से। और बहुत बच्चों का कमेंट आता है, बहुत अच्छे रिव्यूज़ आते हैं, जिसकी वजह से मुझे एक मोटिवेशन भी मिलता है। तो इसलिए मैंने डिसाइड किया है कि सर सबसे पहले कि आप लोगों के जितने भी वीडियोस हैं जल्दी से जल्दी पच्चीस से छब्बीस तारीख जो भी है हम फटाफट से सारी वीडियोस को आपके इस पर अपलोड करा दें। लेकिन नंबर ऑफ़ वीडियो मैं कहूँगा अगेन ज़्यादा होगा, वो प्लीज़ आप थोड़ा सा मैनेज करिएगा। दूसरा, आप लोगों के लिए एक अनाउंसमेंट ये भी है कि मैराथन लेके आ रहा हूँ, जिसके अंदर मैराथन के अंदर मैं कोशिश रहेगी कि तीन घंटे के अंदर, तीन घंटे के अंदर पूरा सिलेबस पिक्टोरियल बेसिस पे, मतलब कि पॉइंट बेसिस पे सारा का सारा मैं क्या करा दूं आप लोगों को, सेक्शन वाइज रिवाइज करा दूं, ताकि दो से तीन घंटे में आपका पूरा जब सिलेबस खत्म हो जाएगा तो एक कॉन्फिडेंस हो जाएगा कि हाँ हम भी कुछ कर पाएंगे, एग्जाम के अंदर दिक्कत नहीं होगी। तो बस यही अनाउंसमेंट देना था। Thank you so much, मिलते हैं किसी इसी नेक्स्ट वीडियो के साथ।